EXCELLENCE LEARNERS के ऑनलाइन इंग्लिश क्लासरूम में आप सभी का स्वागत है। और आज इस क्लास में बातें होंगी एक पोम की जिसका हेडिंग है the sick Rose, और ये पोएट्री लिखी गई है William Blake के द्वारा। स्टूडेंट्स, आपको पता है कि William Blake इंग्लैंड के पोएट थे। जी हाँ, यही है William Blake. ये इंग्लिश पोएट थे और इन्होंने रोमांस के ऊपर, लव के ऊपर बहुत सारे पोम को लिखा है। Actually he was also a representative poet of romantic revival. यहाँ जो इनकी कविता है सिक रोज, इस पोम में रोज को उन्होंने सिंबॉलिक रूप में यूज़ किया है। Means rose is the symbol of love. और क्या देख रहे हैं कि यह जो रोज है, यह जो लव है, यह डीके हो रहा है, यह बर्बाद हो रहा है, यह सीक हो गया है। और इसी के ऊपर इन्होंने मात्र दो स्टेंजा में इस पोम को कंपोज किया है। तो हर एक स्टेंजा में यहाँ पर चार चार लाइनें हैं और चार लाइन की जो पोम होती है उन्हें हम क्या बोलते हैं? क्वाड्रेंट। जी हाँ, तो ये दो क्वाड्रेंट की पोएट्री है। तो इसमें आप देखेंगे कि इस पोएम में दूसरा और चौथा लाइन राइम्स कर रहा है, तो हम कह सकते हैं यह ए बी सी बी इसका राइमिंग स्कीम है। तो आज इस पोम को हम लोग देखेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि इस पोएट्री में एक्चुअली पोएट ने कहना क्या चाहा है। बस शर्त वही है कि आप वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, अंत तक बने रहेंगे, तो अब यह आपको पोएट्री बिल्कुल समझ में आ जाएगी। है तो यह छोटी, लेकिन अपने में ढेरों अर्थ को समावेशित, मतलब मिलाए हुए हैं। तो चलिए अपना पेन, पेपर और बुक लेकर रेडी हो जाइए, ताकि मैं आपके सामने इसकी जब व्याख्या करूं और आपको लगे कि कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करना है तो तुरंत आप नोट कर लें। Okay, so now without any delay let's start the explanation of this poem the sick rose. Sick का मतलब क्या होता है बच्चों? बीमार। जी हाँ, तो यह रोज इनका बीमार है और क्या कुछ कह रहे हैं। O rose thou art sick, the invisible worm that flies in the night in the howling storm.
Howling storm has found the bed of crimson joy and his dark secret love does thy life destroy. एकदम सीधी सी स्पष्ट और सपाट शब्दों में पोएट ने अपनी बातें रख दी। और आप देखेंगे कि इस पोम में एक लाइन जहाँ से शुरू हुई है अंत हो गई है लास्ट के लाइन में। तो कोई भी सही, कोई भी पोएट ने यहाँ पर लाइनिंग चेंज नहीं किया है और इस तरह का यूज़ जब पोम में पोएट करता है तो उसे कहते हैं हम इंजैबमेंट। तो इंजैबमेंट का यूज़ किया है पोएट ने। और पहला लाइन है O rose thou art sick. O rose मतलब रोज को संबोधित कर रहे हैं। पोएट जब कविता में किसी भी चीज़ को संबोधित करते हैं, मीन्स एड्रेस करते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं? जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, उसे कहते हैं एपोस्ट्रॉफी। तो एपोस्ट्रॉफी का यूज़ किया है, साथ ही साथ रोज़ को कैपिटल लेटर में लिखा है, आर है ना, मतलब एम्फेसिस किया है, जोर दिया है, इस बात को ज़्यादा फोकसिंग करके हाईलाइट किया है। क्या कहता है, कहते हैं poet, O rose thou art sick. Thou मतलब you, art मतलब are, means you are sick, तुम बीमार हो। कहने का मतलब कि रोज़ को पता नहीं कि वह बीमार है। रोज़ क्या है? एक सिंबल ऑफ लव है। जब कोई लव में रहता है, रोमांस में रहता है, तो उसे पता नहीं लगता कि उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो रही है। सामने वाला उसे बता रहा है, O rose you are sick. The invisible worm, invisible worm मतलब जो दिखाई नहीं पड़ता है, जो भी आपकी, अ, दिक्कतें आ रही हैं, आपका जो प्रॉब्लम है, when you are in love you many times neglect और not able to understand the problem. आपको आपका प्रॉब्लम दिखाई नहीं पड़ता, इसलिए पोएट कह रहे हैं द इनविजिबल वॉर्म, एक कीड़ा है जो दिखाई नहीं पड़ता, that flies in the night, जो कि रात में उगता है, in the howling storm. Howling storm मतलब जो कि तूफान जिसमें आवाज़ आ रही हो, तेज की तूफान में, तूफान के साथ वह कीड़ा उठता है। Has found out thy bed, उसने आपके बेड को, को पहचान लिया है, फाउंड आउट पा लिया है। किसने? उस कीड़े ने खोज लिया है आपके बेड को, राइट। ऑफ क्रिम्सन, जो आपका बेड कैसा है, क्रिम्सन। क्रिम्सन मतलब होता है एकदम खून के तरह लाल। गुलाब तो हालांकि कई रंग के होते हैं, लेकिन गुलाब में जो प्रेम का प्रतीक होता है, जो सिंबल ऑफ लव है, वह रेड रोज ही होता है। इसलिए पोएट ने क्या कहा उसे? क्रिम्सन जॉय है, तुम्हारी जो यह रक्तिम खुशी है, तुम्हारे जो, जो लाल तरह के रंग की यह खुशी है, तुम्हारे बेड को, तुम्हारे खुशी को उस कीड़े ने देख लिया है। किस कीड़े ने? जो कि इनविजिबल है। And dark secret love does thy life destroy. और सबसे बड़ी बात तो यह है, डार्क सेक्रेट है, यह छुपा हुआ रहस्य है कि तुम्हारी ज़िंदगी डिके हो रही है, डिस्ट्रॉय हो रही है। मीन्स पोएट ने एक तरह से कहा कि सुंदर चीज़ जो होती है, जो प्रकृति होती है, वह इस नेचर में यहाँ के जो ऑन द अर्थ, क्योंकि सुंदर चीज़ क्या होता है, सुंदर चीज़ को पोएट ने हमेशा हेवन से से कंपेयर किया है, हेवनली थिंग्स कहा है। When the heavenly things comes upon the earth, then due to see some impurities, some worms of decaying attack on it, क्या होता है, स्वर्ग से आने वाली सुंदरता पर धरती की गंदगी, कीड़े मकोड़े उसे अटैक करते हैं और धीरे धीरे उसकी स्वतंत्र, उसकी जो सुंदरता है वह मर जाती है, राइट। सो लाइफ को डीके से भी आप कह सकते हैं कि पोएट ने यहाँ पर बताया है कि जो सुंदर है आने वाले कल में वह ख़त्म हो जाता है। इसलिए इम्प्योरिटीज से, कीड़ों से, जो इनविजिबल थिंग्स हैं जो उसे step by step gradually destroy कर रहे हैं, उससे बचने का एक आ, संकेत भी किया है पोएट ने। तो बच्चों, यह रही इस कविता की व्याख्या। इसमें मैंने आपको अर्थ, भावार्थ और जो फिगर ऑफ स्पीच का यूज हुआ है वह भी बताया है। अब बारी है आपकी। जाते जाते मैं आपको याद कराऊं, यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं और अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बस अभी का भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के वक्त बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जब मैं यहाँ से कुछ अपडेट करूँ तो आपको जानकारी सबसे पहले मिले। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली बार कुछ नए व्याख्यान, कुछ नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।